Hello everyone, welcome to my channel Friends, आज हम लटकन बनाना सिखेंगे तो लटकन बनाने के लिए मैंने ये समान लिया है जैसे बीर्स लिये हैं ये कुछ बरीक वले बीर्स है और ये हमारे वाइट वाले बीर्स है एक डोरी लिये है और एक कपड़ा लिया है मैंने गोल्डन शेड में सबसे पहले हम कपड़े को ready करेंगे तो ये कपड़ा मैंने कितना लिया है जैसे हमारा यहाँसे 5 इंच है और इस साइट से हमारा 2 एंट हाफ इंच है इस कपड़े को हम ऐसे fold करेंगे और ये fold lid place है इसके हम 2 पीस बना लेंगे यहाँसे cut करके यह डोरी है जैसे इस कोर्नर में हम ऐसे रखेंगे इतना हमारा बाहर को रहेगा ऐसे सेंटर में यह दूसरा पीस हम इस तरह से रख लेंगे और यहां से हमें सिलाई करनी है यह तीन पीस में सिलाई करनी है यहां से यहां तक यह हमारा ओपन रहेगा तो सिलाय लगाते हैं ये सिलाय मैंने लगा दी है अब इस कपड़े को हम सीधा करेंगे ये सीधा कर लिया है कपड़ा पैन की हल्प से हम कोनों को अच्छे से निकाल लेंगे ये सीधा कर दिया है मैंने कपड़ा अब इस तरह से हमारी शेप आगी है कपड़े की यहां पे हम रूई फिल कर रहेंगे यहां पे हम छोड़ी कपड़े की कितरन भी डाल सकते हैं थोड़ा ही हम डालेंगे यह रूई इसमें मैंने डाल दी है अब यह कपड़ा है हम फोल्ड करेंगे यहां से इस तरह से ब्राबर फोल्ड होना चाहिए हमारा, कपड़ा मैंने ऐसे फोल्ड कर दिया है, इस तरह फोल्ड करके यहां पे हम सिलाय लगा लेंगे, यह पर लगा दिया, अब इतना रैटकन हमारा बन गया है, इसके बाद हम बीर्स लगाएंगे यहां पर, तो यह मैंने नीडल ली है, इ तोटा बीड लेंगे ऐसे डाल लिया यह मैंने बीड इस तरह से डाला है अब यह डबल धागा है इसमें से ऐसे धागे को निकालना है यह हमारा यहां पे इस तरह से सेट हो जाएगा अब हम यह वाइट वीड डालेंगे यह दो बीड हो गए हमारे अब यह कोर्णर है हमारा यहां से नीडल को इस तरह से निकालना है और यहां पे हमें नोट लगा देनी है दो जिससे यह हमारा पक्का हो जाएगा यहां से दाखा कट कर लेंगे यह हमारा एक मोती लग गया है यहां पे अगला लगाएंगे इसके लिए हम यह चोटा वाला बीड बीड लेंगे ऐसे डाल लिया अब यह डबल दाखा है इसमें से नीडल को इसिंगल करके ऐसे निकालना है यह हमारा set हो जाएगा यहाँ पर ऐसे और इसे बाद हम यह बाइट वीट लेंगे और इसके साथ ही हमें इसे भी attach कर देना है ऐसे और यहाँ भी हम ऐसे note लगा लेंगे यहां से कट कर लेंगे हैं अब यहां से यहां वहारे इस पलायो springs लुट करेंगे इन फिनिशंग में लगाने हैं एंसे कट कर लेंगे दो बीड्स में सनाइलें कि इस इस सिर्ण मुट्व लगा लेंगे अन्मT साइज दो कर दो करना दे का नोटक्र को लाइं हैं definitely अब में आपको एजी तरीके से एक दूसरे तरीके से बनता हूँगी कैसे हम बीट्स लगाएंगे यहां पे तो यह डबल धागा है इसको हम यहां पर ऐसे कर लेंगे कि अब यहां पर हमें बाइट वीड डालना है ऐसे और उसके बार हम यह छोटा वीड डालेंगे अब यहां पर ध्यान से देखिए यह छोटा बीड जो डाला है इसके अंदर से हमें दागा नहीं डालना इस में से डालना है जो बाइट वीड है यहां से तो फिर इस कपड़े में हम ऐसे लेंगे यह हमारा इस तरह से आजाएगा अब यह धागा हम यहां पर निकालेंगे देख लेंगे कितना बीड हमारा दुसरा आएगा उसके लिए स्पेस इसके बाद हम यह बीड डालेंगे यह हमारा धागा क्या इधर काटना नहीं पड़ेगा हमें तो जल्दी भी होगा यह एक बीड डाल दिया है अब छोटा बीड डालेंगे अब यहां पर ध्यान से देखिए यह चोटा बीड हम ऐसे ही रहने देंगे और यह बाइट वाला बीड है इसमें से हम क्रोस करेंगे नीडल को और यह कपड़ा भी हम साथ में लेंगे इस तरह से हम यह दूसरी लाइन भी कंप्लीट कर लेंगे तो दो तरह से मैंने बीड लगाना बताए आपको जो भी आपको मैथर अच्छा लगे उसी साफ से आप लगाएं तो इस तरह से यह हमारी एक लटकन बनके रेडी हो गई है इसी तरह हम दूसरी लटकन बना कि बनाएंगे बहुत ही सस्ता पड़ेगा जैसे बजार में हम लेंगे तो सोदबे से हमें कम नी मिलेगा इससे जादे ही मिलेगा तो घर में हमारा ऐसा कपड़ा है प्लेन दूसरे कपड़े से भी बना सकते हैं जिस कलर का हमारा ड्रेस जा बलाउस है वुससे साबसे भी हम बना सकते हैं ये लटकन तो ये प्यारी सी सुन्दर सी लटकन हमारी बन गई है वीडियो अगर अच्छा लगे वीडियो को लाइक करें शेयर करें चैनल पर नहीं है तो बेल बटन भी दबा ले जिससे कि मेरे अगले आने वाले वीडियो को नोटिफिकेशन आपको इजीली मिल जाएंगे इंस्टागाम पर भी आप में पर फोलो कर सकते हैं उसका लिंक में बिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी अब बहां से देख सकते हैं तो चलिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में